हेलो फ्रेंद्स, वेलकम आक टो मैं यूट्यूब चानल साइंख खुश्री क्रियेशन्स तो आज के वीडियो में मैं आपको शट्तिला एक आदशी की पूजा विधी सिखाने वाली हूँ तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले सुबह स्नानादी से निर्वित होकर आप रंगोली बनाएं रंगोली बनानी ना आती हो तो आप जहां भी पूजा करेंगे पूजा की जगापर आप थोड़ा सा हल्दी कुमकुम यानी हल्दी रोली डाल दें फिर उसके उपर पाट्टा रखें पाट्टे के उपर पीले रंग का कपड़ा बिचाएं अब भगवान विश्नु की फोटो हो या मूर्ती हो तो बहुत अच्छा है भगवान विश्नु को विराजित करें मूर्ती हो तो आप मूर्ती का भी स्नान कराएं मैं लड़ो को पाल और गनपती जी का स्नान करा रही हूँ गनपती जी की जगा आप सुपारी भी ले सकते हैं अब शट तिला यानि कि छे तरीके से आज के दिन हमें तिलो का इस्तेमाल करना चीए भगवान के पूजा में भी और खुद पर पी तो ये देखें भगवान का भी काले तिल और सफेद तिल मिला कर स्नान कराएंगे खुद भी आप काले तिल और सफेद तिल मतलब दोनों में से कोई से भी मिला सकते हैं मिला कर आप स्नान करें अब हम उप्टन ले रहे हैं तो मैंने तो रेडी में धर्बल उप्टन लिया है उसमें गुलाब जल, काले तिल, सफेद तिल मिलाएं हैं आप घर पर भी उप्टन रेडी कर सकते हैं उसका वीडियो भी मैंने बना रखा है लिंक आपको डेस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ब बस थोड़े से बेसन में आप तिल मिला लीजे और उससे आप स्नान कर सकते हैं तो यह देखे भगवान को उप्टन लगाने के बाद अब हम वापिस से जल में सफेद तिल मिलाकर उनसे भगवान का स्नान कराएंगे लड़ु को पाल का गनपती जी का अब इसे आप पौध कर सकते हैं तो यह देखे अब साफ कप्रे से हम हमारे लड़ु को पाल और गनपती जी को पोच लेंगे अब लड़ु को पाल को नए वस्तर पहनाए गहने पहनाए नए वस्तर ना हो तो जो भी उनके वस्तरवा वो उने पहना सकते हैं अब थोड़े सा तिलो का आसन देकर हम गनपतीजी को और लड़कोपाल को विराजित करेंगे अब चाहें तो नीचे फूल भी रख सकते हैं तो ये देखिए हमारे लड़कोपाल कितने प्यारी लग रहे हैं लड़कोपाल ने जितनी भी चीजे पहनी हैं वो सब मैंने घर पे ही बनाई है बस पगड़ी घर पे नहीं बनाई हुई है तो ये ड्रेस कैसे बनानी है उसका लिंक भी मैं आपको डेस्क्रिप्शन में दे दूँगी और हार का वीडियो भी आपको जल्दी मिल जाएगा ये देखिए भगवान को मोली पहनाएंगे इतरे लगाएंगे अब जो भी फूल आपके पास हो वो फूल आप चड़ाएं मेरे घर पे बहुत सारे फूल खिलते हैं इसलिए मेरे पास जादा फूल होते हैं आपके पास अगर जादा ना हो तो जो भी फूल आपको मिल रहे हैं वो फूल आप चढ़ाएं भगवान को धूब दिखाएं कोशिश करके पीले फूल मिल रहे हो तो पीले फूल चढ़ाएं फिर ये देखिए हम दीपक चास रहे हैं तो दीपक पे भी आप चंदन रोली जरूर से लगाएं अब तिलो का आसन देकर क्योंकि शट तिलाए का है अब यह देखें आज के दिन हमें तुलसी पर दीबदान जरूर करना है माग-μαस में जैसे मैंने आपको बताया ही था कि दीबदान जरूर करना होता है कम-से-कम एक बार पूरे महीने में जरूर से करें तो एक आधशी बहुत अच्छा दिने दीबदान करने के लिए तो तो अपने घर के स्यारों तरफ भी शाम को दिये लगा सकते हैं जरूरी नहीं है आप दीबदान सुबा करें दीबदान शाम को भी करा जा सकता है तो ये देखें दीपकों पर फूल भी चना हैं दीपक के अंदर आप तिल जरूर से डालें सफेद तिल और अब माता तुलसी पर आपको एक दीबदान जरूर करना है एक भगवान के सामने करें और आप अपने घर के में डोर पे भी रख सकते हैं और अब ये देखें हम भगवान को जल में भी हम तिल रखेंगे तो ये हमारे तिल का तीसरा यूज हो जाएगा भोग में भी हम खुद के खाने में भी जिससे भी आप अपना मतलब फलाहार जो भी करेंगे उसमें आप थोड़ा सा तिल मिला ले अब तिलकुर के लड़ू का प्रशाद भी आप भगवान को रखें तिल से बनी कोई भी मिठाई जो वरतने खाई जा सकती हो वो आप रख सकते हैं जैसे रेवडी गनपती जी को अलग प्रसाद रखें क्योंकि गनपती जी के प्रसाद में तुलसी नहीं होती है तो मैंने गुड़ नारियल रखा है अब फल आप कोई से भी फल ले सकते हैं पांच फल या तो आप काटके लें या फिर बिना काटें पांच फलो का या जितने भी फलो उतने फलो का भोग लगाएं भगवान को तुलसी चढ़ाएंगे ओम नम भगवतो वासी दवय नम हरे कृष्णा बोलकर आप तुलसी चढ़ा सकते हैं या फिर भगवान के 108 नाम या फिर सहत्र नाम भी ले सकते हैं जितना आपको आता हो आप उतना कर सकते हैं मीनिमम ग्यारा पत्ते तो आप जरूर से चड़ाएं इसके बाद हम माग मास कृष्ण पक्ष्ट की शक्तिलाय कादशी का माहत्तम पढ़ेंगे उसका वीडियो आपक यूज हो गया और ये देखे हमें कपूर तिलार्ती करनी है इसे के साथ साथ आप तिलो का हवन जरूर करें या फिर तिलो का हवन जरूर करें आप मतलब उसका वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा और तिलो का दान भी जरूर से करें तिलो का दान करना बहुत महत् मागमास में अगर मागमास में किसी और दें नहीं कर पा रहे हैं तो आप एक आदशी पर ही कर दें तो यह देखें किसी भी पात्र में वो पात्र का भी आपको दान करना होता है तो आप मिट्टी का ले लें कागस का ले ले या फिर मेरी थरह स्टील का ले ले उसमें अपनी इच्छा कि इस आप से पैसी रखे और इसको किसी को भी दान कर दें किसी गरीब को ब्रहामन को जिसको भी आप करना चाहें तो यही थी हमारी शट्ति लायक आदशी की पूजा अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर से करें मेरे चानल साइंग खुश्री क्र के अगरी डिशन को सब्सक्राइब करें थांक यू वेरी मच पर वचिए